हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर का लेक्चर नंबर टू कवर करेंगे और इस चैप्टर में हम लोग कवर करेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज। तो समझते हैं कि प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज होता क्या है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जब आप वीडियो देखते हो तो पूरे लास्ट तक दिखा करो, ठीक है, स्किप मत किया करो, ताकि आपको ना कोई भी चीज़ जैसे आप पढ़ रहे हो तो उसको कंप्लीट देखोगे ना तभी वो समझ आएगा आपको, ठीक है। तो ये मेरा रिक्वेस्ट है कि आप उसको पूरे देखो, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला प्रॉपर्टी है, अब ये चार्ज के प्रॉपर्टीज का मतलब क्या है ये समझते हैं। तो प्रॉपर्टीज का मतलब ये होता है ना कि जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स किसी इंसान का कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, वैसे ही चार्ज के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है वो हम लोग इसमें डील करेंगे, ठीक है। तो समझ तो आ गया कि है क्या टॉपिक में हम लोग करने क्या वाले हैं। पहला टॉपिक है हमारा, पहला जो प्रॉपर्टीज है वो है हमारा अट्रैक्टिव एंड रिपल्सिव प्रॉपर्टी। क्या मतलब है इसका? तो चार्ज जो होते हैं वो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को और रिपेल करते हैं। अब कौन से चार्ज अट्रैक्ट करेंगे, कौन से चार्ज रिपेल करेंगे, उसके बारे में समझेंगे। तो यहां पे देखो दो चार्जेस, जैसे कि प्लस और माइनस, ये क्या है, अपोजिट चार्जेस है, ठीक है। माइनस और प्लस ये क्या है, अपोजिट चार्जेस है। तो जो अपोजिट चार्जेस है ना वो क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट। अट्रैक्ट का मतलब एक दूसरे को नजदीक खींचेंगे। अगर सिमिलर चार्जेस हैं जैसे कि प्लस माइनस या फिर minus minus, plus plus and minus minus, तो ये सिमिलर चार्जेस है ना, तो ये क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, ठीक है, एक दूसरे को दूर भेजेंगे। तो ये एक प्रॉपर्टी है जो आपको ध्यान रखना है, ये हमेशा मतलब ये प्रॉपर्टी होगा ही होगा, अगर चार्ज है तो ये प्रॉपर्टी वो फॉलो करेगा, ठीक है। सेकेंड प्रॉपर्टी है हमारा that charge is conserved. Charge जो है वो कंजर्व्ड है। तो आपने पढ़ रखा है नाइन्थ क्लास में कंजर्वेशन ऑफ मास, कि मास जो है वो क्या है, कंजर्व्ड होते हैं। इसका मतलब क्या है कि मास को ना ही क्रिएट कर सकते हो ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हो, ठीक है, वो बस ट्रांसफॉर्म कर सकते हो। इसी तरह से चार्ज भी जो है ना वो क्या है, कंजर्व्ड है, ना ही आप क्रिएट कर सकते हो ना ही आप डिस्ट्रॉय कर सकते हो। चार्ज जो है वो क्या है, कंजर्व्ड होते हैं, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। थर्ड पॉइंट जो है वो है क्या, चार्ज इज रिलेटिविस्टिक इनवेरिएंट। अब ये इसका मतलब क्या है, थोड़ा सा इसको हम लोग समझते हैं कि क्या मतलब क्या है, एग्जैक्टली मतलब क्या है इसका। तो इनवेरिएंट का मतलब होता है चेंज नहीं होना, ठीक है ना, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। तो चार्ज को ना आप चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है, किसी चीज में। आपके इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं कि अगर, अगर ये मास होता ना, चार्ज के जगह पे मास होता, तो मास को ना आप बदल सकते हो, दूसरे एनर्जी के फॉर्म में उसको बदल सकते हो, ठीक है। अगर स्पीड ऑफ लाइट से उसको अगर थ्रो करोगे ना तो वो, अ, किस चीज में कन्वर्ट हो जाएगा, एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। क्या? मास। तो मास जो है ना वो रिलेटिविस्टिक वेरिएंट है, लेकिन चार्ज जो है ना ये इनवेरिएंट है, मतलब ये चेंज नहीं हो सकता। चार्ज जो है ये चेंज नहीं हो सकता, है ना। खास बात, थोड़ा इंटरेस्टिंग बात है चार्ज के बारे में कि इसको आप चेंज नहीं कर सकते, ये इनवेरिएंट है, रिलेटिविस्टिक इनवेरिएंट है, आप किसी और फॉर्म में नहीं बदल सकते। अब आते हैं हम लोग क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने भी भी आई लिख रखा है यहाँ पे। क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज क्या होता है? तो क्वांटाइजेशन का मतलब ये होता है कि चार्ज जो है ना वो हमेशा integral multiple of elementary charge के चार्ज के फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि जो भी चार्जेस आप देखोगे जो एग्जिस्ट करेंगे वो इंटीग्रल मल्टीपल, ठीक है ना, इंटीजर के multiple, integral multiple of elementary charge बोलो इसको या फंडामेंटल चार्ज। ई क्या है यहाँ पे? ई आपका है वो जो आपने पढ़ रखा है, ई इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, यहाँ पे ई का वैल्यू ये होता है। तो ये इंटीग्रल मल्टीपल में एग्जिस्ट करेंगे, जितने भी चार्ज हैं वो हमेशा must always exist as an integral multiple of fundamental unit of charge, ठीक है। वो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि वो इंटीग्रल मल्टीपल नहीं है, ठीक है, वो हमेशा क्या है, इंटीग्रल मल्टीपल है, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। अब इसका मतलब थोड़ा सा और समझते हैं इसको। तो चार्ज जो है, चार्ज जो है हमारा वो हमेशा एग्जिस्ट करेगा इस तरह से। देखो टू ई, तो टू क्या है यहाँ पे, इंटीजर है, या फिर प्लस वन ई इंटीजर है, यहाँ पे minus one E, minus two E, तो इस तरह से एग्जिस्ट करेगा। ये ऐसा कभी एग्जिस्ट नहीं करेगा माइनस जीरो पॉइंट फाइव ई या फिर टू पॉइंट थ्री थ्री, ये इंटीजर नहीं है ना। तो हमेशा वो एग्जिस्ट करता है as an integral multiple of fundamental unit of charge, मतलब इसका मल्टीपल होगा हमेशा वो, और कैसा मल्टीपल होगा, इंटीजर का मल्टीपल होगा, ठीक है। एन जब, जब निकालोगे ना कैलकुलेशन करके तो एन हमेशा इंटीजर होगा, ठीक है, एन बिलोंग्स टू इंटीजर। इसके बाद जो फिफ्थ प्रॉपर्टी है वो है additive property, additive property of charge. क्या मतलब है इसका? एडिटिव प्रॉपर्टी का मतलब ये है कि जिस तरह से चार्ज, मतलब ये किसी जैसे दो प्लस दो होता है ना चार्ज, तो वैसे ही आप चार्ज को भी ऐड कर सकते हो। चार्ज कैन बी एडेड, जैसे अलजेब्रा में हम लोग ऐड करते हैं ना, वैसे ही चार्ज को भी अलजेब्रिकली ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मुझे दे दिया कि एक चार्ज जो है वो टू कूलम है, ठीक है, दूसरा चार्ज दे दिया मुझे माइनस फोर कूलम और बोला कि ऐड करो, ये क्यू वन का वैल्यू दे दिया है, ये क्यू टू का वैल्यू दे दिया है। अगर मैं सॉल्व करूंगा तो नेट क्यू जो होगा, क्यू नेट, मैंने दोनों को जोड़ने पे क्या आएगा, ऐड करेंगे ना दोनों को, तो दोनों को जोड़ने पे क्या आएगा, माइनस टू कूलम। तो जैसे अलजेब्रा में ऐड करते हो वैसे इसको ऐड कर सकते हो। तो ये एक एडिटिव प्रॉपर्टी, मतलब ये प्रॉपर्टी भी फॉलो करता है। तो एक बार जल्दी से समराइज करते हैं हमने क्या पढ़ा।
चार्ज जो है पहला प्रॉपर्टी कि अट्रैक्टिव एंड रिपल्सिव, मतलब ये ऐड भी हो सकते हैं, सॉरी अट्रैक्ट होते हैं और रिपेल करते हैं। जैसे कि अपोजिट चार्जेस हैं तो ये अट्रैक्ट करेंगे, सिमिलर चार्जेस हैं तो रिपेल करेंगे। दूसरा प्रॉपर्टी चार्जेस कंजर्व्ड। अच्छा एक और पॉइंट इसमें, जैसे अगर पॉजिटिव है नेगेटिव है चार्ज तो अट्रैक्ट कर रहे हैं, या फिर पॉजिटिव पॉजिटिव है तो रिपेल कर रहे हैं। व्हाट इफ न्यूट्रल चार्ज को हम ले आए, न्यूट्रल चार्जेस में क्या होगा? तो अगर आप न्यूट्रल चार्जेस लोगे ना तो वो ना ही अट्रैक्ट करेगा ना ही रिपेल करेगा, क्योंकि वो तो न्यूट्रल है ना। तो न्यूट्रल चार्जेस में वो ना ही रिपेल करता है ना ही अट्रैक्ट करता है। तो ये हो गया, समझ में आ गया कंजर्वेशन ऑफ चार्ज में क्या हम लोग हमने सीखा कि चार्ज को कंजर्व रहता है, ठीक है, ना ही क्रिएट कर सकते हो ना ही डिस्ट्रॉय होता है। रिलेटिव, रिलेटिविस्टिक इनवेरिएंट का मतलब क्या हुआ कि चार्ज को आप किसी चीज में नहीं बदल सकते, मास को बदल सकते हो, किसमें, एनर्जी में। क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज का मतलब ये है कि ये हमेशा चार्ज जो है ना क्वांटाइज्ड होता है। इसका मतलब कि हर एक चार्ज जो है ना इंटीग्रल मल्टीपल है एलिमेंट्री चार्ज के, मतलब ये हमेशा ऐसा दिखेगा, plus two plus one minus one ऐसा दिखेगा, कभी भी ऐसे एग्जिस्ट नहीं करेगा जीरो पॉइंट फाइव, ये नहीं करेगा, ये ऐसा एग्जिस्ट नहीं करेगा, नहीं करेगा, ठीक है। तो यही है एडिटिव प्रॉपर्टी, समझ गए कि चार्ज को आप सिंपल अल्जेब्रिकली ऐड कर सकते हो। तो ये था प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज। ओके, एक छोटा सा टॉपिक है जिसका नाम है कूलम्स लॉ, ठीक है। ऐसे नॉर्मली ये आपके सिलेबस में है नहीं, लेकिन क्योंकि चार्ज से रिलेटेड है तो जैसा कि मैंने बताया है कि यहाँ पे आपको थोड़ा मतलब ज़्यादा मिलेगा, कम तो नहीं मिलने वाला, ठीक है ना। तो थोड़ा सा समझते हैं कूलम्स लॉ को, ठीक है। ये आपको ट्वेल्थ में पढ़ना है इन डिटेल, लेकिन अभी हम लोग जान लेते हैं कि कूलम्स लॉ है क्या एक्चुअली, ठीक है, ताकि आपको ये ना लगे, मतलब ये फैमिलियर रहना चाहिए इंसान, है ना, इससे, ताकि सीनियर क्लास में जाओ तो आपको समझ में आए अच्छा ये था कूलम्स लॉ, ठीक है। तो कूलम्स लॉ एक नाम से आया है, कूलम्स एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने दिया है कूलम्स लॉ, और ये लॉ क्या बोलता है उसको समझते हैं। तो इन्होंने बोला कि कोई भी चार्ज, जैसे आप दो चार्ज ले लो, ठीक है, ये चार्ज जो है, ये जो लॉ है ये वैलिड है यूनिट चार्ज के लिए, ठीक है, स्टैटिक चार्ज के लिए ये वैलिड है, ठीक है ना, डायनेमिक के लिए नहीं, रुका हुआ चार्ज और यूनिट चार्ज अगर हम एक एक चार्ज ऐसा लेते हैं उसके लिए वैलिड है ये, ठीक है। अब दोनों चार्ज को मैंने क्या किया है कि दोनों के बीच के जो डिस्टेंस है उस डिस्टेंस को मैंने आर दे दिया, ठीक है, ये ए नाम दे दिया, इस चार्ज का नाम बी दे दिया है, ठीक है। अब इसका Q1 है और ये है Q2। अब होगा क्या, इन्होंने क्या बोला कूलम्स ने कि ये चार्ज इस पे फोर्स लगाएगा, ये चार्ज इस पे फोर्स लगाएगा और एक दूसरे पे वो फोर्स लगाएँगे। तो कूलम्स ने हमें बताया, अभी हमने पढ़ा ना कि चार्ज क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं या फिर रिपेल करते हैं।
अब भाई अट्रैक्ट करते हैं या रिपेल करते हैं तो वो कितने फोर्स से, आखिर फोर्स से, किसी फोर्स से अट्रैक्ट करते होंगे या रिपेल करते होंगे, तो वो फोर्स कितना होगा उसके बारे में इन्होंने बताया। कूलम्स ने क्या बताया कि वो फोर्स कितना होगा जब ये चार्ज इसके ऊपर फोर्स लगाया या फिर ये इसके ऊपर फोर्स लगाएगा तो वो फोर्स आखिर कितना होगा। तो उन्होंने बोला, कूलम्स ने बोला कि ये जो फोर्स होगा ना, जो फोर्स ये इस पे लगाएगा या ये इस पे लगाएगा, वो फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा product of both the charges, माने जो मैग्नीट्यूड होगा ना, जो वैल्यू दिया होगा चार्ज का, उसका प्रोडक्ट कर देना, उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा और इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा वन बाई, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शन किसका होगा, डिस्टेंस के स्क्वायर का। ये दूसरा पॉइंट उन्होंने बोला। डायरेक्टली का मतलब पता है ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इसको पढ़ते हैं, इसको इनवर्सली बोलते हैं। इसका मतलब क्या होता है, ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, ये इस, इसका मतलब क्या होता है, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ये बढ़ेगा ना ये घट जाएगा, ठीक है, मतलब डिस्टेंस दूर करोगे तो फोर्स क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात उन्होंने बोला कि फोर्स जो होगा ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, मैग्नीट्यूड के, दोनों चार्ज के मैग्नीट्यूड के प्रोडक्ट के बराबर, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा किस चीज के, डिस्टेंस के स्क्वायर के बराबर। अब ये दोनों जब कंबाइन करोगे आप फ्रॉम वन एंड टू, तो आप क्या देखोगे यहाँ पे कि फोर्स जो है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है Q1 Q2 के और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर के, ठीक है। अब देखो जब भी आप प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाते हो तो एक कांस्टेंट देना पड़ता है, ठीक है। तो वो कांस्टेंट क्या हो जाएगा भाई, ये प्रोपोर्शनैलिटी साइन था, इसको हटाएँ तो इक्वल टू ले आए। अब यहाँ पे एक कांस्टेंट देना होगा, उस कांस्टेंट का नाम के दे दिया इन्होंने। तो हमारे पास क्या आ गया, K Q one Q two by R square. तो ये फॉर्मूला हो गया कूलम्स का, जिससे हम लोग क्या निकाल सकते हैं, फोर्स निकाल सकते हैं। ये इस पे कितना फोर्स लगा रहा है, ये, ये इस पे कितना लगा रहा है, और दोनों इक्वल फोर्स होता है, ठीक है, दोनों फोर्स इक्वल होगा। ये इस पे जितना फोर्स लगा या ये इस पे जितना फोर्स लगा है। इस के को क्या बोलेंगे, इस के को बोलेंगे हम कूलम्स कांस्टेंट, कूलम्स कांस्टेंट। और खास बात यह है इसमें कि ये जो कांस्टेंट है ना, इसका वैल्यू होता है, अगर आप चार्ज को एयर में रखे हो तो के का जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा K is equal to nine into ten to the power nine. इसका ऐसा यूनिट क्या होगा के का, तो newton metre square per coulomb square. तो ये इसका ऐसा यूनिट भी हो जाएगा के का। तो ये था कूलम्स लॉ, ठीक है। समझ गए क्या होता है कूलम्स लॉ। कूलम्स लॉ हमें बताता है कि कितना फोर्स लगेगा, है ना, ये इस पे फोर्स लगाया, ये इस पे फोर्स लगाएगा तो वो कितना होगा, तो वो होगा इतना।
ठीक है, तो अभी उतना ख-, जानना नहीं है आपको टेंथ लेवल पे, फिर भी ये आप ध्यान रखो कूलम्स लॉ होता क्या है, ठीक है। थोड़ा कॉम्पिटिटिव में अगर जाओगे ना तो ये आ सकता है, इससे, इससे रिलेटेड थोड़ा न्यूमेरिकल्स वगैरह। चार्ज दे देगा दोनों का, प्रोडक्ट करो और डिस्टेंस दे देगा, आराम से आप फोर्स निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ खास बात था कूलम्स लॉ, कूलम्स लॉ का। ये कहाँ लगाते हैं, कब वैलिड है ये, तो स्टैटिक चार्ज में वैलिड है ये, चार्ज मोशन में नहीं होना चाहिए, और यूनिट चार्ज में हम लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो ये कुछ खास बात था कूलम्स लॉ का। अब हम लोग थोड़े आगे देखेंगे, तो मैं कवर करेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। अब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है ना, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, क्योंकि, अ, देखा जाए इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के पूरे टॉपिक्स में तो ये टॉपिक जो है ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका वेटेज भी थोड़ा ज़्यादा है। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है क्या, ये समझते हैं, ठीक है। आखिर ज़रूरत क्यों पड़ा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का, तो एक डे टू डे लाइफ का एग्जाम्पल देकर के इसको हम लोग थोड़ा समझेंगे कि आखिर ये इलेक्ट्रिक, ये पोटेंशियल का मतलब क्या है। तो आपने देखा होगा कि घर में हम लोग क्या करते हैं, वाटर का जो टैंक होता है, हमारा घर का जो टैंक होता है, उसको थोड़े हाइट पे रखा जाता है, ठीक है। इस तरह से ये कुछ हाइट पे इस वाटर टैंक को रखा जाता है, ठीक है। अब ये ऊपर रखने से क्या फ़ायदा क्या हुआ, और जो नीचे में टैप होता है वो नीचे टी-, नीचे टैप लगा होता है और यहाँ से हम लोग नल लगा करके ये पानी को हम लोग निकालते हैं, ठीक है। तो आखिर ये ऊपर क्यों रखा गया, इसको नीचे क्यों नहीं रखा गया, क्या रीज़न है? तो रीज़न ये है कि इसको अगर हम नीचे रख देते ना तो फ्लो ही नहीं करता पानी, लेकिन अब क्योंकि ये ऊपर है तो इसके पास क्या हो गया, कुछ पोटेंशियल हो गया, ठीक है। ये क्या कर दिया, एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर दिया। अब क्या होगा, पानी यहां से आराम से नीचे गिरेगा, ठीक है। मतलब एक चीज तो समझ आ गया कि किसी भी चीज को अगर हमको फ्लो कराना है तो उसमें क्या होना चाहिए, एक पोटेंशियल होना चाहिए, पोटेंशियल डिफरेंस होना चाहिए, तभी जाकर के वो फ्लो करता है। ये लाइन को समझना फिर से, क्या बोला कि अगर कोई भी चीज में अगर किसी चीज को फ्लो कराना है आपको तो उसमें क्या करना चाहिए, आपको जिस चीज से फ्लो कराना है उसको थोड़ा ऊपर रखना होगा, मतलब एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कराना होगा, ठीक है ना। एक पोटेंशियल जो है ना, पोटेंशियल का डिफरेंस होना चाहिए, तभी वो फ्लो करता है, ठीक है। अब थोड़ा सा समझो electricity कैसे प्रोड्यूस होता है, electricity कैसे बनता है। जब चार्ज फ्लो करते हैं, ठीक है, अब रिलेट करना है यहां से आप, जब चार्ज फ्लो करते हैं ना तब क्या होता है, electricity फ्लो करता है, ठीक है, electricity बनता है जब चार्ज फ्लो करते हैं। तो यहां पे क्या हुआ, यहां पे पानी फ्लो कर रहा है, यहां पे हमको क्या करना है, चार्ज को फ्लो कराना है, और चार्ज अगर फ्लो किया तो करंट फिर बन गया, ठीक है। करंट होता क्या है, rate of flow of charge, ठीक है ना, rate of flow of charge को हम लोग करंट बोलेंगे, इलेक्ट्रिक करंट बोलेंगे। तो यहां पे भी हमको चार्ज को फ्लो कराना है, तो वो ऐसा क्या चीज है जो चार्ज को फ्लो कराने में हेल्प करता है, ठीक है, उसके बारे में भी समझेंगे।
ठीक है, तो अभी हम लोग समझ लेते हैं कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है क्या। बच्चों को ना थोड़ा लगता है कि ये क्या है डेफिनेशन, कैसे याद करेंगे, थोड़ा बड़ा। तो देखो कैसे इसको इजीली हम लोग इसको याद करेंगे, ठीक है। मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं और एग्जांपल लेकर के मैं आपको याद कराने की कोशिश करता हूं, ठीक है। तो अब देखो, मैं मान लेता हूं कि एक इन्फिनिटी पे बहुत दूर, ठीक है ना, एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज, ठीक है ना, क्या मैं बोल रहा हूं, बहुत दूर इन्फिनिटी से एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज रखा हुआ है और एक पॉइंट है यहाँ पे ए, ठीक है, और इस पॉइंट से बहुत दूर इन्फिनिटी पे क्या रखा हुआ है, एक चार्ज रखा हुआ है। कितना चार्ज है भाई, वन कूलम है ना, one unit positive test charge रखा हुआ है। अब एक लेबर गया वहां पे और इस चार्ज को उठा करके वो लेकर के आया, ठीक है ना। अब वो जब चार्ज को लेकर के इस गिवन पॉइंट तक लेकर आएगा, उस चार्ज को, यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को इन्फिनिटी से वो लेकर के अपने सर पे वो यहाँ पे आया, ठीक है। तो जब वो आएगा तो कुछ अमाउंट ऑफ वर्क डन करेगा ना, कुछ अमाउंट ऑफ वर्क डन करेगा उस चार्ज को लाने में। किसको लाने में, उस चार्ज को लाने में इन्फिनिटी से कहाँ एक पॉइंट, गिवन पॉइंट तक लाने में जो वर्क डन करेगा उसी को हम लोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बोलेंगे, ठीक है। वी से रिप्रेजेंट करते हैं पोटेंशियल को। समझ में आ रहा है क्या हुआ भाई इलेक्ट्रिक पोटेंशियल? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हुआ चार्ज को इन्फिनिटी से लाने में जो वर्क डन किया जाता है एक कूलम चार्ज को लाने में, उसी को तो हम बोलेंगे पोटेंशियल। क्लियर? क्लियर? अब आ जाओ डेफिनेशन पे, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, it is the amount of work done. Labour भी क्या किया था, वर्क डन किया था, तो it is the amount of work done in moving a unit positive test charge, ठीक है। यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को लाने में, इन मूविंग, मूव कराने में, कहां से, फ्रॉम इन्फिनिटी, इस इन्फिनिटी पॉइंट से गिवन पॉइंट में, गिवन पॉइंट में जो लाने में वर्क डन किए हम, उसी को बोलेंगे क्या, electric potential. It is the amount of work done in moving a unit positive test charge from infinity to the given point is called electric potential. Clear हुआ, याद हुआ? अगर याद हो गया, समझ आ गया डेफिनेशन, तो जरूर कमेंट में मेंशन करो आप। अब आगे आ जाओ, इसको किस चीज से डिनोट करेंगे, इसको डिनोट करेंगे वी से, ठीक है। वीडियो को पूरा देखना और अच्छे से एकदम समझ आ जाएगा, ठीक है ना। पूरे वीडियो को देखना, स्किप मत करना। इसको किस चीज से डिनोट करेंगे, वी से डिनोट करेंगे ना, क्या बोलते हैं इसको, वी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। एसआई यूनिट क्या होगा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का, वोल्ट होता है, ठीक है। एसआई यूनिट क्या होगा, वोल्ट होगा। अब आ जाओ फॉर्मूला पे, तो फॉर्मूला तो अभी तुरंत याद हो गया ना, V is equal to W by Q, हो गया ना याद, V is equal to W by Q, ये फॉर्मूला है, ये आपको याद रखना है आप, ठीक है। फॉर्मूला क्या होगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, वर्क डन, है ना। वर्क डन करने में Amount of work done in moving a unit positive charge, तो W बाई क्यू इसका फॉर्मूला हो गया। ये एक तरह का स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, स्केलर क्वांटिटी है, डायरेक्शन नहीं है इसमें, ठीक है, ये एक स्केलर क्वांटिटी है। अब एक क्वेश्चन है कि वन वोल्ट पोटेंशियल हम कब बोलेंगे, डिफाइन करो वन वोल्ट। ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी पूछ लेते हैं एग्जाम में, बहुत आसान है। ये वन वोल्ट हम मुझे करने के लिए, ये वन वोल्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, वर्क डन का एसआई यूनिट क्या होता है, वन जूल। कुल चार्ज का क्या होता है, कूलम। तो जब मैं वन जूल वर्क करूंगा एक कूलम चार्ज को लाने में, तो जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होगा वो होगा हमारा वन वोल्ट। जब हम एक जूल वर्क डन करेंगे एक कूलम चार्ज को लाने में इंफिनिटी से उस पॉइंट तक, तो जो पोटेंशियल होगा ना उसी को हम बोलते हैं क्या है, वन वोल्ट बोलते हैं, ठीक है। अब इसको नापने के लिए जो हमारा डिवाइस होता है, ये पहले भी हम लोग पढ़े हैं पिछले लेक्चर में, उस डिवाइस को क्या बोलते हैं जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को नापता है, वो क्या है भाई, पोटेंशियल वोल्ट मीटर। उसका नाम क्या है, वोल्ट मीटर, ठीक है। तो वोल्ट मीटर क्या होता है, एक ऐसा डिवाइस है जो वोल्टेज को नापता है। अच्छा, इसका एक और नाम क्या है, वोल्टेज, ठीक है, इसका और एक और नाम क्या है, वोल्टेज भी बोलते हैं इसको। क्लियर। अच्छा, अब देखो पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस में क्या अंतर है, ठीक है, दोनों सेम नहीं है, आपको ध्यान रखना है, दोनों अलग-अलग है, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस अभी हम लोग करेंगे, दोनों अलग-अलग है, ये ध्यान में रखना है। अच्छा, मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि, अ, पोटेंशियल डिफरेंस कौन क्रिएट करता है, आखिर ऐसा क्या है जिससे इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करने लगते हैं, तो उसका आंसर है सेल, ठीक है। सेल जो है ना, सेल वो सेल बायो वाला सेल मत समझना, बैटरी को बोलते हैं ना। सेल क्या है, एक सेल, ठीक है, ये एक सेल हुआ, और बहुत सारे सेल को अगर कंबाइन कर देते हो आप तो वो बन जाता है क्या, बैटरी, ठीक है, वो क्या बन जाएगा, बैटरी। तो आप अगर सेल लगा देते हो और बैटरी लगा देते हो तो ये क्या करते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करा देते हैं, ठीक है। और ऐसे पोटेंशियल डिफरेंस अगर वायर में क्रिएट हो गए तो क्या होगा भाई, इलेक्ट्रॉन जो है इधर ज्यादा पोटेंशियल है, प्लस मतलब हाई पोटेंशियल, इधर माइनस नेगेटिव ज्यादा कम पोटेंशियल, इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, कम से ज्यादा से कम की तरफ फ्लो करेगा, ठीक है। इस तरह से पोटेंशियल फ्लो करने लगता है और वो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होने लगते हैं, ठीक है। इधर से फ्लो करेंगे, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ इलेक्ट्रॉन फ्लो करेंगे, कम से ज्यादा की तरफ, इस तरह से नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ इलेक्ट्रॉन फ्लो करते हैं और फिर करंट वहां से प्रोड्यूस होने लगता है। तो बेसिकली पोटेंशियल डिफरेंस कौन क्रिएट करेगा, सेल या फिर ये आपको बैटरी याद रखना है। समझ में आया यहाँ तक? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये भी हम लोग समझ गए, वोल्ट मीटर भी समझ गए। अगर आपको ये अच्छे से समझ आ गया, ठीक है ना, तो मैं एक क्वेश्चन देता हूं, ठीक है, इसका आंसर जरूर कमेंट में करना, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है, ओके, थैंक यू।